हेलो स्टूड़ांड, 11th class accountancy की हम वीडियोज कर रहे हैं अपने syllabus को कर रहे हैं आर इसके अंदर हम जो करेंगे हमने subsidiary book के अंदर cash book कर ली cash book की video single column double column हमारी पूरी होगी, petty cash book हमारी पूरी होगी आप subsidiary book में जो next book आती है वो है purchase book तो हम समझेंगे याज इस वीडियो के थिरूप के purchase book को कैसे prepare किया जाता है किन दो important चीज का हमें धियान रखना है क्या purchase book का format होता है without GST अगर हमें purchase book बनानी हो और अगर with GST बनानी हो तो तो उसके उपर हम practical question करेंगे तो आज का हमारा काम है purchase book का समझना उसका format और practical question तो शुरू करते हैं सबसे पहले हम समझेंगे कि जब हम purchase book को prepare करें तो किन चीजों को हमें धियान में रखना चाहिए तो अब दो ऐसी conditions है या things है जिनको सबसे पहले हमें याद रखना चाहिए purchase book वो book है क्योंकि इससे पहले हमने cash book बनाना सीख लिया तो हमने देखा कि अगर हम cash में purchase करते हैं तो वो किस book में चला जाता है cash book के अंदर क्योंकि cash related transaction वो चाहे purchase of goods हो या purchase of asset हो वो कहा record किया जाता है cash book में तो जब हम यह purchase book बनाए तो सबसे पहली condition जो हमें याद रखनी है जब हम उसको record करेंगे तो हमें देखना है कि वो credit में होनी चाहिए किस में होनी चाहिए उधा आपने उसकी payment अब तक ना कियो तो first condition जो हम देखेंगे जब purchase book का question हमारे सामने आए तो हम देखेंगे क्या वो credit में है पहली condition अगर credit में है और हमें पता चला तो हम दूसरी condition भी साथ के साथ देखेंगे उसमें कि क्या वो सर्फ goods के लिए है आप जानते हैं क्या होती है गोड़ का मतलब जिस चीज का हम business कर रहे होते हैं जिसकी buying and selling कर रहे हैं या ऐसी कोई भी चीज जिसका या तो हम production या उसका procurement इसलिए कर रहे हैं कि हमें उसको resell करना है तो उसको कहा जाता है goods और फिर दूसरी क्या होती है दूसरी को हम asset कहते हैं तो वह asset नहीं होनी चाहिए अब asset क्या होती है asset वह होती है जिसको हम इसलिए purchase करते हैं कि हमें उसे क्या करना है resell नहीं करना है दूसरा उसको लोंग टर्म तक यूज़ करते हैं तो यह जीच जो है यह हम इसलिए या तो बनाते हैं इसको और यह इसको परचेज करते हैं क्योंकि हमें इसको क्या करना होता है री से तो दो केडिशन देखनी है जब परचेज बुक की बात की जाए कि तो वह क्रेडिक में वह ट्रांजेक्शन मतलब कि आपने पेमेंट ना कियो क्योंकि अगर पेमेंट हो जाएगी तो कहां चली जाएगी कैश और दूसरा यह कि वह गुट्स होनी चाहिए एसेट नहीं होनी चाहिए तो अगर एसेट होगी तो भी परचेस बुक में समझना बहुत जरूरी है तो दो टाइप के फॉर्मेट मैंने आपके सामने लिए हैं वह डिपेंड करता है कि कैसा है उसके अकोडिंगली हम जो है फॉर्मेट को यूज करते हैं यह जो फॉर्मेट है जिसके अंदर हमारा जो है जी एस्ट वादा पॉर्शन नहीं है तो अ एंपिरेश में बुक्स बना रहे हैं पर गयर ये फॉलंड एडर दूसरा इंवाइक नंबर लोगा जोत शॉप्य आंट अंचा जयंह उसका नाम मीं और फिर जो भी उससे लिए वो लिखा जाता है लेजर फॉलिव आपको बताई रखा है मैंने कि लेजर के पेज का नंबर लिखा जाता है डिटेल को हम जब यूज करते हैं जब ट्रेड डिसकाउंट और कई सारी आइटम्स हमें एक साथ परचेस कर रहे हैं तो उसको हम टोटल निकालते हैं और उस टोटल पर रिखते हैं कि परचेस अकाउंट और परचेस अकाउंट हमेशा आपको डैबिट मिलेगा तो यह हमें लास्ट में लिखना होता है जब यूज करते हैं जब जी एस्ट या जो अधर एक्सेंसेज हैं रिगार्डिन परचेस ऑफ यूज करें यह फॉर्मेट बिल्कुल इसी की तरह है कुछ डिफरेंस नहीं है बस क्या हुआ कि कोस्ट का कॉलम अलग कर दिया जो जी एस्ट है जितने भी टाइप के वह अलग कर दिये या तो यह दो जी एस्ट मिलेंगे हमें जब इंट्रा सेट होता है और अगर इंटर स होते हैं उसके लिए भी मैंने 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 तो इस कोलम में एक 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 हैस्ट में यह क्या करना होता है पूर्मेट है इनको यूज करकर हम को कॉश्चन करेंगे फॉर्मेट को आपको समझना बहुत जरूरी है इसको इसली समझ पाएंगे तो यह फॉर्मेट लिया है क्योंकि इसको अंदर जी एस्की नहीं था तो पहला विदिया है विदाउट GST वाला इससे नेक्स वीडियो लाओंगा मैं इसके उपर इसी टॉपिक के उपर वो होगी विद GST तो अभी हम विदाउट GST वाले को देखते हैं दो कंडिशन आपको याद रखनी है ठीक है एक तो वो गुड्स होनी चाहिए और दूसरा वो क्रेडिट में होनी चाहिए तो यह दो कंडिशन हमें याद रखनी है जिनको फुल्फिल करेंगे अब कहा गया कि एंटर फॉल्विंग ट्राजिक्शन ये एंटर का कुश्चन है कुश्चन नंबर 13 अब यह कहता है कि एंटर फॉल्विंग ट्राजेक्शन इन दा बुक्स ऑफ परचेस किसकी है मैसर्स गुप्ता ट्रेडर तो आपको इस ट्रेडर का नाम यहां पर लिखना पड़ेगा ठीक है अब डेट में 2017 दिया हुआ है और जुलाई मंत दिया हुआ है तो वह हम यहां पर लिख लेंगे अब देखें पहली ट्राजेक्शन पर जाएं जुलाई फर्स्ट की यह ट्राजेक्शन है और यह हमें बताती है कि बोट बोट का मतलब परचेस करना पहला पहली फिर गहले राहु ट्रेडर आपने कुछ खरीदा इन्व्सनमबर लेट दिया हो है झाल जल जाता है कि जो है क्रेडिक तरानेटशन थिए जब कहार कारश बबूल था इंव Confeder Peyton पटा 100 में और कि यह जो प्रांटेक्शन है किसमे है क्रेडिक में इन्वाम नंबर में यहां दिख रहा है वह इन्वार्पर Kita ज seb नाम क्या है वालोक काम क्या करना था उस आहिकर कालना तो हमने यह पर लिख दिए अब जो-जो इससे इस का उसको पोर यॉटर जाएंगे शिर्प worse को अगर हम देखें तो हमें यही समझ में आता है कि हमारा किसका बिजने से स्टेशनरी का तो हम इन सारी चीज़ों को यहां पर रिकॉर्ड करना सुलू करेंगे तेकि सबसे पहले दिया हुआ है कि 40 रेजिस्टर आपने पर्चेस की है एक रेजिस्टर इतने का है 60 का तो 40 को 60 से मंटिप्लाई करकर डिटेल में अमाउंट लिख दो तो वह आगया 2400 फिर आपने पर्चेस किया 80 जेल पेन एड़ी रेट ओफ फिप्टीन एच त्वेल हंड़ आ गया फिर आपने पर्चेस किया 50 नॉट बुक एड़ी रेट ओफ ट्वेंटी इच वन थाउजन आ गया और इसका टोटल हम यहां पर कर लेंगे अब इसमें से हमें लेस करना है ट्रेड डिसकाउंट लिखा हुआ है देखिए ट्रेड डिसकाउंट को जनल एंट्री में नहीं नहीं शो करते पर जम पर्चेस बुक बनाएंगे तो ट्रेड डिसकाउंट को यहां लिखेंगे वह 10 परसेंट की रेट पर जो हमारा अमाउंट आया इसका 10 परसेंट हम निकालेंगे और वह इसमें से माइनस करकर बहार लिख देंगे तो यह होता है प्रेड डिसकाउंट को शो करने का काम अब जब इसको माइनस करते हैं तो यह 4140 आता है तो 4140 एक ट्रांजेक्शन का आ गया दूसरी पी चले ही तो देखें सेशनरी का विजनिस है ग्लोबल सेशनरी लिखा फिर इन्वाइस नंबर लिखा आया इसका मतलब पता चल गया कि यह ट्रांजेक्शन भी किसमें हैं क्रेडिक में हैं एक फुल्फिल होई दूसरी गुट्स हैं क्योंकि स्टेशनरी हैं तो दोनों ट्रांजेक्शन जो है कंडिशन हमारी फुल्फिल होती है हम अब इस ट्रांजेक्शन को रिपोर्ड करेंगे सबसे पहले हमें उस व्यक्ति का नाम लिखना है सब्सक्राइब जिसने हमें सप्लाय की है क्या नाम है उसका ग्लोबल स्टेशनल हम इसका नाम लिख देंगे यहां पर उसके बार इससे जो पर्चेस किया वह हमें लिखना है डेट है जुलाई 15 देखिए क्या क्या खरीड़ा आपने 40 इंक पैंक खरीड़े इंक पैड़ कि एड़ी रेट ओफ एड़ इच है कि थी हंड्रेट ट्वेंटी इंट फिप्टी इंट फाइल सापने पर्चेस की है इस एड़ी रेट ओफ टैन इच है फाइफ अंड्रेड हुआ कि उसके बाद ट्वेंटी इसके बाद इसका टोटल किया जाएगा और कहा गया है कि ट्रेड डिसकाउंट कितना दिया है फाइफ परसेंट तो आप क्या लेगेंगे लेस ट्रेड डिसकाउंट किस रेट से फाइफ परसेंट से फाइफ परसेंट अगर हम निकालते हैं तो सिक्स्टी वन रुपीज का ट्रेड डिसकाउंट आता है वह हमें माइनस करना है तो यह आगया 1159 अब दो ट्रांजेक्शन अभी बज़ी हुई है वह अभी में इस पेज़ पर यहां पर रिकॉर्ड नहीं कर सकता तो नेक्स पेज़ पर जाओंगा नेक्स पेज़ पर सिर्फ यह अमाउंट लिखूंगा ठीक है और जो ट्रांजेक्शन बच्टी है वो लिखेंगे एक ट्रांजेक्शन अभी इस पर समझ लेते हैं लिखा के पर्चेस किया आपने क्या खरीदा फर नीचे तो मेरा गूजनिस टो स्टेशनरी का था तो एक कंडीशन फुल्फिल नहीं होती कि वो गुट्स है नहीं हो इस फुल्फिल नहीं नहीं होती तो एक प्रांजेक्शन अपने यहां से कट गही अब लांस्ट बचती है इसमें आप देखो कर सुस्यो और नेक्स पहुत्यशन हमारी भूप में रिकॉर्ड होगी तो इसको रिकॉर्ड करते हैं और यह दो बहुत बैलेंस वहाँ पर लिख लेगे साथ में नेक्स पेज पर चलते हैं आपके पास आप इसको आगे करी फोरवड करेंगे उसी कोशन में नीचे क्योंकि मेरे पास एक हमांट जो हमारा पहले से चला आ रहा है वह ए 4040 और दूसरा जो हमारा आया था वह आया था 1159 यह अमांट राहूल ट्रेडर का है सिर्फ मैं आपको दिखाने के लिए लिए आपको नहीं लिखना क्योंकि अमांट अपके चल रहे होंगे और दूसरा था हमारा ग्लोबल स् आप एक ही में केरी फॉरवड करेंगे तो लिखने की जुनत नहीं पड़ेगी और इस तरीके से आपको इसके नीचे ही काम करना था मेरे पास स्पेस कदम है इसलिए मैं अब मैं यह वाली एंट्री सुरू करूंगा इनके इन्वोईस नमबर भी यहां पर में लिख रहा हूं अब मेरी यह ट्राजिक्शन है वो 25 को है यहां पर इन्वोईस नमबर भी है तो देखें यह तो पता चला था कि यह हमारा सारा समान गुड्स है एक कंडिशन फुल्फिलिल थी तूसरी भी करनी थी क्रेडिट में है कैसे है के इन्वोइस नमबर आया है तो पता चला कि हा इसका मतब रिकोड रोशती है तो आप हम अपको आहर इंवाईसर नमबर पो यहां लिख लेंगे यह याद रखना है कि आपको हुआ संबर मेंचन करना है अब किस से खरीदा है आपने मुंबई ट्रेडर से तो आप यहां लिख देंगे मुंबई ट्रेडर और जो जो खरीदा है वो लिखते चले जाइए 10 पेपर रिम के परचेस किये हैं अधिए टो फंड्रेड पर रिम तो कितना हो गया 1000 फिर आपने फॉर्ट फोर हंड्रेड ड्रॉइंग शीट्स परचेस की हैं अधिए टोफ फी इच ट्वेल फंड्रेड हो गया फिर आपने ट्वेंटी पैकेट्स वाटर कलर के परचेस किये हैं अधिए टो फॉर्टी पर पैकेट्स कि यह होगे ट्रेड डिसकाउंट इसमें वेंचन नहीं है जैसा बाकी दोनों जन्यत था इसमें ट्रेड डिसकाउंट नहीं है तो आप यहां सीधा एरो लगाकर अमाउंट को बाहर देख लेंगे कितना हो गया अब आपको क्या करना है इनका टोटल करकर यहां लिख देना है परचेस अकाउंट के नाम से तो देखे कि इतना आया यह हमारा इसका अंसर है और इस तरीके से हम परचेस बुक को बनाते हैं अगर वो अभी बिना जीएस्टी के हो नेक्स्ट वीडियो में हम विट जीएस्टी भी सीखेंगे तो अभी इतनी ही यह वीडियो दी हमारी थैंक्यू